परिवार को बन्दग बनाकर लाखों की लूट वरेली थाना फरीदपुर छेतर में एक परिवार को बन्दग बनाकर लाखों की लूट करने का मामला सामने आया है परिवार को बंदे बॉना कर मार पेती तरीब दो घंटे तक बंदमासु ने लूट पाट की बंदमासु के घर से जाने कवाद फीड़ित परिवार ने पुलिस को 112 पर सूच न दी परिवार में काफी आक्रोश है क्या हुए था हम तो सो रहे थे बरामदा में खक्ताइं के सब को कमरा में करते हो थो और फिर हम लोग जगे तो फिर हम लोग जगे तो फिर हम लोग इनके पास को असला बगैरा भी थे जो लोग घर में कुछ दे तमेंचा उन्चा सब थे चुरी ओरी चापू कुछ सब थे कितने रोप थे कितनी देर तक यह लूट करते रहे हैं दो धाई हिंटा कूब ने सब चीज लिका लिका लिए किते रुपए की लूट हुई है है अब देखो बगाया वहारा जाने थे और ललकों अ थो हमाई कंठी थी खाहले लेली हमारी थी अब तक क्या कर भाहिएकि पुलीस ने का रभाई अबतक च्ना पता रहाता हुई थे वचाह आती चलिए तो इस रही तो दो खाल रहा हैं नंदग का ले ऑन जा एकी नंदग के नंदग के विस सबही ही मिला है कि अबसकी जोड़ी उनके कंडले लेगे बांद अतरहे हमें लोगों ना पता लगों, हम लोग तो अंदर सुआ रहाते हैं, परदा पड़े थे पिर खुल दीखी ना रहो तो कि अब अपको? में तुनाव क्या हुआ था? कि अब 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 कि इसले आगेती होगे आपके हैं कितने लोग रहा होंगे करीज़ा चाहिए भर भाई देखे यह साथ आदमी तो हमाइन देखे यह साथ आदमी साथ गेडि़ घर है ने देखे आधिया दुआरे निरे खड़े हैं पुलिस नो कुल कारवाई की अब तक? अब सावावाई नहीं तक आगी बार्ट अरे दया रहावाई आगी बार्ट गन्ना से भरी ओबलोर्ट ट्राक्टर ट्राली ने बाईट को मारी टककर दोकी मौत बरेली थाना नवाव गन्ज के मुदिया तेनी गांग के लाला राम का बेटा सुनें गांग में ही रहने वाले अपने दोस्ता जय उठ पूरा पुत्र खिंकर निलाल के साथ बाईट से बिजोरिया रेल्वे स्टेशन की उरा जा रही थी नवाव गन्ज बिजोरिया मार्ग पर बिजोरिया रेल्वे स्टेशन से कुछ दूर पहले पहुँचने पर सामने से तेज गति से आते गन्ने से भरे एक ओबलोड ट्रैक्टर ट्राली ने उनकी बाईट को टककर मार दी जिससे उन दोनों की मौके पर ही मौत हो गई सुचना पर पहुची पुलिस ने दोनों के शवों को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए बरेली भीज दिया तककर मारने के बाद ट्रैक्टर ट्राली चालक मौके पर ट्रैक्टर ट्राली छोड़ कर फरार हो गया पुलिस ने ट्रैक्टर ट्राली को अपने कबजे में ले लिया है क्या कहकर गाते हैं घर से कुछ कहकर आए थे हम घर पे नहीं थे पता नहीं पापा से कहकर आऊंगे कोई रिस्तदारी भी नवाब बुन ली थे ना ना कोई रिस्तदारी आचा बायक में कितने लोग थे कौन-कौन एक्सपार हुआ बहेडी प्राम मलकपुर में सपा नेता वा संभावित प्रत्याशी नसीम इहमद ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि इस बार भाजपा का सफाया होगा समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिया अध्यक्ष अखिलेश यादव के प्रती जनता में उत्सा, विश्वास और जोश का जो जज़बा दिखा है वह बुटपूर है भाजपा की गलत मीतियों से परेशान किसान, नौजवान, मजदूर, महिलाएं, अगड़े, पिछड़े, डलित, अल्पसंखियक सभी वर्ग श्री अखिलेश यादव के साथ खड़े हो गए हैं भाजपा की कारगुजारी को उजागर करने के लिए ग्राम मलकपुर की जनसभा में हर बर्ग के लोग शामिल हुए जनसभा में जबर्दस्त उतसाह रहा सपानेता नसीम मेहमद ने कहा कि अगर जंता ने इसी उत्साह के साथ वोट कर दिया तो भाजपा की एतिहा से खार होगी पुरी तरीके से ओर हर बिभाग को जैसे में काम कर रही है और देश के एरफोर्ट हैं और अच्छे रूट है रिल वे के तो उसका शिकार यहां के काव के लोगों को भी होना प्लडा है और बेरोजगार घूम लह और किसानों ने वही बताया जैसे के पूरे le Yes सबाव में हम लोग घूम रहे हैं कि किसी को भी 1940 जो नियुंतम समर्तनमूल धान का नहीं मिला है उन लोगो केवल जो बीच के बनिये हैं और जो यहां के बिधायक हैं और यहां के अधिकारी बीच में कमिशन का के उनका धान राइस में लोगे 1516 रुपए में तुलबा रहे ह जिसमें सब अधिकारी जो भिरस्त हैं वो भी मिले हुए हैं और यहां के जितने नेता हैं वो भी मिले हुए हैं